जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है rajniti expert में। और आज की जो हमारी न्यूज़ है वो है भारत में नई जोड़ी गई रामसर स्थल आर्द्र भूमियाँ। तो चलिए देखते हैं ये न्यूज़ क्या है। तीन नए स्थलों तमिलनाडु में स्थित नंजरायन पक्षी अभ्यारण्य, काजुवेली पक्षी अभ्यारण्य और मध्य प्रदेश में स्थित तवा जलाशय को अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्र भूमि या रामसर स्थलों के रूप में नामित किया गया है। इसके साथ ही भारत में रामसर स्थलों के रूप में घोषित आर्द्र भूमियों की कुल संख्या 85 यानी कि पिचासी हो गई है। आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आपसे पूछा जाए भारत में कुल घोषित जो आर्द्र भूमियां हैं वो कितनी हैं, तो जवाब होगा 85। केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव, कौन से मंत्री हैं? केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? भूपेंद्र यादव। इन्होंने 14 अगस्त 2024 को रामसर साइट में तीन नई आर्द्र भूमि को शामिल करने की जानकारी दी है। तीन नई आर्द्र भूमि नंजरायन पक्षी अभ्यारण्य जो कि 125.865 हेक्टेयर का है, काजूवेली पक्षी अभ्यारण्य जो कि 5151.6 हेक्टेयर का है और तवा जलाशय जो कि 20,050 हेक्टेयर का है। इनके जुड़ने से भारत में रामसर स्थलों के अंतर्गत कुल क्षेत्रफल तेरह लाख अट्ठावन हजार सड़सठ पॉइंट सात पाँच सात हेक्टेयर हो गई है। अब हम बात करते हैं रामसर स्थल क्या होता है। रामसर स्थल उन आर्द्र भूमियों को संदर्भित करता है अर्थात बताता है जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्र भूमियों पर रामसर सम्मेलन के हस्ताक्षरकर्ता देशों के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महत्व के रूप में अधिसूचित किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमियों पर रामसर सम्मेलन 1975 में लागू हुआ था। दुनिया भर में आर्द्र भूमियों के संरक्षण और संरक्षण पर एक अंतर्राष्ट्रीय सहमति बनाने के लिए 1971 में ईरानी शहर रामसर में एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया था और इसी शहर के नाम पर इसका नाम रखा गया है रामसर स्थल। नेक्स्ट है भारत और रामसर स्थल, अर्थात भारत में इसकी क्या भूमिका है वो भी हम देख लेते हैं। भारत ने 1 फरवरी 1982 को रामसर सम्मेलन की पुष्टि की थी। प्रथम भारतीय आर्द्र भूमि स्थल केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो कि राजस्थान में है और चिल्का झील जो कि उड़ीसा में है 1981 में शामिल किए गए थे। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राजस्थान में कौन सी आर्द्र भूमि है जो सबसे पहले रामसर स्थल में शामिल की गई थी, तो जवाब होगा केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। तमिलनाडु में सबसे ज्यादा 18 स्थल हैं और उसके बाद उत्तर प्रदेश में 10 स्थल हैं। सबसे बड़ा रामसर स्थल पश्चिम बंगाल में सुंदरवन है और सबसे छोटा रामसर स्थल हिमाचल प्रदेश में रेणुका है। तो ये थी जानकारी रामसर स्थल के बारे में। आपको वीडियो कैसा लगा आप हमें लाइक, कमेंट और शेयर के माध्यम से बताइए, और आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी का धन्यवाद।